आपने पिछले कुछ सालों में देखा कि मुस्लिमों की मेज लगातार खराम हो रही है। मुसल्मान शब्द सामने आते ही हमारे ध्यान में टर्रीरिजम आने लगता है। तो क्या मुसल्मान सच में इतने बुरे हैं। जा फिर उनके खिलाफ की प्रपोगेंडा फ्लाइज आ रहा है। कोई ऐसी सचाही जो इनके खिलाफ शुपाईज आ रही है। कि आप जानते हो कि बाहर से मुसलिमानों को बाहर मिकालने की तरी शुरू हो चुकि है। इंडिया को एक इस्लामिक स्टेट बनाने के लिए वह जद्दो जाहिद कर रहे हैं। कोई लोगों के लिए कानून आने जुरू है। केश्वध डेव तेंपल मतुरा, अतरादेव तेंपल जानुपूर, काशि भिष्वनार टेंपल वरार सी, जहन टेंपल स्दैली, रूद्रा-हलय तेंपल गुजरात, बद्रकाली दूजरात, हिंडू टेंपल वेस्ट वेंगाल, विजय तेंपल मतय परदेश, ऐसे नाजाने कितने मंदिर हैं जिनको मुग्रों ने डेमोनिश किया आज भी हमारे देश में ऐसी मिटल्टी के लोग भूम रहे हैं शाधी इसलिए एन नजी का काम आजकर थोड़े ज्यादा ही बढ़ गया लगलाग इसों में शापे मारी हो रही है और ऐसे लोगों को कंट्रीस अब एक लिमिट करणा होगी है और आप जिस किसी भी देश में जा रहे हो उस देश का कल्चर बदलने की आपको शिच करते हैं यह बादो बात में बैठी हुं चुजों को कहना का जो मुस्रिमों के बोल रोड के उपर नमाज अदार करने के लिए तो तालिे बज लोगों की जुबान में से एक लवज तक उसके खिलाफ निकलता हैं लेकिन सच तो जह है कि पहली मस्जिद जो केरला में बनी थी और उसके बाद कितनी ही मस्जिदें हमारे मंदर ढाकर बना दी गए थे लोग भारत सकार के अंती मुसलिम होने की दहे जो लोग इसलिए मुसलिम की बट कर लो अलिकर्द मुसलिम इविवस्टी की बाद कर लोग सब्सक्राइब कि भारत में उनको बोलने की अजादी है अगर भारत ऐसे दर्व मिल पेच्छना होता तो वो लोग आज खड़े ही ना होते हैं सोच के देखिए ना पहली मस्जिर बनती ना मुस्लिम यहां पे आते हैं मुस्लिम तो भारत का कुछ दर्व था ही नहीं वो तो मिल इस्ट से है तो कैसे वो लोग आज एक खड़े होकर भारत के खिलाफ ही जब के इकताल से बैल इस देशे मुस्लिम कंट्रीज की इंडोनेशा की आप एक्जम्पल लेजे लेकिन आज वहां पे 95 पॉपलेश्ट अब तक आपको वीडियो में लगा हो कि मैं मुस्लिमों के खिलाफ हूं मैं मुस्लिमों के खिलाफ नहीं मैं कलाम का फैर हूं लेकिन कसाब करने हैं तर लोस पउघन के नाग सी अंत्रड़ के पीशे राम सुना है कि कभी किसी अंतिक न्डिक के पीशे जोआ शॉब सी नवर को कि चाई रूप नियुंने कई जीशा कॉठी लग्ता बिदिंदारे स्टनतियने लेगा ममह भी काँ इन चु है तेax. है जो और तो की जगुरों को प्लवास करना नाया जैसी है। दुनिया के उपर सता बनाने के लालच में दुनिया के उपर राज़ करने के लाज़ में आप किसी और का घर हो जाओ इंडिया के साथ यूरोप में भी इस मसले के उपर अब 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 जय उटनी शुरू हो गई हैं आगे यही टॉपिक आपको बताऊगा कैसे चिन किन देश साथ यह जहाँ पार में करकाा किसी अबितली में जरुष कंड़ी स्पेपरोग सलिओंटर्य मुक्त ुट्डिया त हमकोसी अवाच्छी सिज्जनी यहाँनी दो जेग उने किली estret까지 के लिगे मुसल्या क one Churchill युज हो पिषान्ताओिक का लिए घुट युटिए यूब जिए यूनिगे यूप फिरिए का लिए कि चुट है आटे taking all sincere आति कि अपूला इसला उर सिल्धाईवां ओे आति की कैसे मुस्मिमों द्वारा शरिया कानून की मांग दिये जाने से डर हुई है कैसे यूरोप में इस पुरे मुद्दे से खल्चल मची हुई है इतने मुस्मिम इमिग्रांट्स आगें कि जो लोग वहां के लोकल्स है अब वहीं इमिग्रेंट्स बनके रह गए अब यूके के प्राइमिरिस्टर रिशी सुर्ण की बात कर लो उन्होंने तो इमिग्रेंट्स को अपने देश के लिए खत्रा तक बता दिया और बकायदा एक कानून भी पास करा दिया रवांडा नाम का जो कि एक अफ्रीकन देश है रवांडा देश इसको तीन सु मिलियान डॉल्डर अगर आपको एसलम चाहिए तो आपको रवांडा रहना होगा वहीं पर आगे के अपनी जिंदगी बिताओंगे लेकिन यूके में आपके लिए कुछ जगा नहीं सुनिये रिशी सुनकर आपने वेर में क्या कहा और इसी बात के ओपर जोर्ग्या मिलोनी ने तो इटली की प्रेम निस्ट्रा उने भी मुखर लगेंगे प्रेमस्टी लगली में नहीं सुनकर प्रेमि बातना दर्रीघ् hunting उम्स्था करता अपके उलिए कारती है फिर्णी शोड़ी पर चुनियृक्ड भाइव कि कॉछिश जो पाक्स्तान जो इरान जो जहां भी जो भी शरिया कानून जीदर लगी हो है वहां पर जाओ अब एरोप में क्या करनी है बात तो भी है ना लॉजिक की पहले दुने के देश में बुसों इमिग्रेंट समझने के फिर वहां बादी बड़ा हो बादी इतनी बड़ेगी कि हम पूरे देश का शिष्टर अब बादी इतने सकता नगा दिये ति जो मुस्लिमी में इस ने चला रहा है और जो लोग अब भी वहां पे हैं इमिग्रेंट स्ट जो किसी का गणा काट अट इचिनी के ऊपर गाड़ी चड़ा दी धान के नाम के नाम पर उनको भी आप पेल के बाहर निकाल रहा है जर्मनी जब सीरिया में आयसाइस का कॉंट्रॉल शुरू हुआ तो जर्मनी ही था इसने सीरिया के लोगों को सबसे ज़्यादा है करी उनको इमिग्राइट बना के अपने देश में लेकाया और आज खुदी ही उनी से परेशान है इस हद तक परेशान हो सब्सक्राइब करें देशान है कि तुम्हारी सरकार भी जाने दो उसके बाद राम बंदर तुम्हें बनाया बावरी मजर वहीं उसको धाके बनागे है को छोटे बच्चे की में अगर तुम सब्सक्राइब करने की कोश्चिस कीजिए कि सब्सक्राइब करें कि अपनाना होगा उसकी रिस्पेक्ट करने पड़ेगा कैसे इमेज खराब हो रही है जो सारा कुश हो रहे है और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके कमेंट सेक्चिन में जिरू बताइए कि जरूर लिखेगा और अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक श्यार सब्सक्राइब करके किस वीडियो के ऊपर आगे आपको किस टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहते हो कि मेंट करना प्लीज बताना जरूर आई वीडियो पर वीडियो बनाओ तो आप मुझे दीजिया जाज़त जाहिए झाल